नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
भाजपा 400 पार तो दूर 150 भी पार नहीं कर सकेगी, मुख्यमंत्री चंपई सोरेन। लोकसभा चुनाव में भाजपा और एनडीए गठबंधन 400 पार का दावा कर रहे हैं, पर वे 150 के पार भी नहीं जा पाएंगे। पिछले विधानसभा चुनाव में भी उन्होंने पैंसठ पार की बात कही थी, हमने उन्हें 25 पर ही रोक दिया था। ये बातें रविवार को मुख्यमंत्री चंपई सोरेन ने जमशेदपुर के सिदगोड़ा टाउन हॉल में झामुमो के चुनावी अभियान का आगाज करते हुए कही है। इस दौरान उन्होंने तीन विधानसभा क्षेत्रों के बूथ स्तरीय संवाद को संबोधित किया और कार्यकर्ताओं में जोश भी भरा। बता दें, जमशेदपुर के सांसद विद्युत वरण महतो पर व्यंग करते हुए कहा है कि उनकी उपलब्धि क्या रही, सिर्फ बोलते रहे। पुरुषोत्तम एक्सप्रेस को रुकवा दीजिए, नीलांचल एक्सप्रेस को रुकवा दीजिए। लोकसभा चुनाव में जमशेदपुर सीट को जीतने के लिए इस बार इंडी गठबंधन का मुख्य घटक झामुमो बेहद गंभीर है। जमशेदपुर से समीर मोहंती को प्रत्याशी घोषित करने के बाद पहली बार रविवार को पहुंचे मुख्यमंत्री चंपई सोरेन ने जमशेदपुर पूर्वी, जमशेदपुर पश्चिमी व जुगसलाई विधानसभा क्षेत्र के बूथ कार्यकर्ताओं को संबोधित करते हुए कमजोर पहलुओं पर बात रखते हुए रणनीति का खुलासा किया है। जैक बोर्ड बारहवीं का परीक्षा परिणाम 30 अप्रैल को जारी करेगा। Jharkhand एकेडमिक काउंसिल दसवीं के बाद बारहवीं का परीक्षा परिणाम जारी करने की तैयारी में है। जानकारी के मुताबिक जैक बारहवीं के सभी संकाय का रिजल्ट एक साथ जारी करेगी। सूचना मिल रही है कि इस बार इंटर का रिजल्ट 30 अप्रैल को जारी होगा। हालांकि अभी तक आयोग की तरफ से इसकी आधिकारिक घोषणा नहीं की गई है। जैक 12th result 2024 का रिजल्ट परीक्षार्थी ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर देख सकते हैं। रिजल्ट जारी करने से पहले जैक के अध्यक्ष प्रेस वार्ता करेंगे, जहां वे परीक्षा परिणाम से संबंधित सारी बातें रखेंगे। उसके बाद सभी स्ट्रीम के अलग-अलग टॉपर्स का नाम जारी होगा। इसके बाद ही अन्य लोग अपना रिजल्ट देख सकेंगे। बता दें, परीक्षा में एक से तीन स्थान पर जगह बनाने वाले को Jharkhand सरकार द्वारा इनाम मिलने का प्रावधान है। बीते साल से इनाम की राशि में भी बढ़ोतरी हुई है। Kalpana Soren आज करेंगी नामांकन। पूर्व मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की पत्नी कल्पना मुर्मू सोरेन 29 अप्रैल को गांडे विधानसभा उपचुनाव में झामुमो के उम्मीदवार के रूप में नामांकन करेंगी। रविवार को श्रीमती सोरेन सास रूपी और ससुर शिबू सोरेन का आशीर्वाद लेने के लिए रांची के मोराबादी स्थित उनके निवास पहुंची। रविवार को ही Kalpana Soren नामांकन के लिए गिरिडीह रवाना हो गए। बता दें, Kalpana Soren हेलीकॉप्टर से गिरिडीह हवाई अड्डा पहुंची, जहां पर राज्यसभा सदस्य डॉक्टर सरफराज अहमद, गिरिडीह विधायक सुदिव्य कुमार सोनू व झामुमो जिला अध्यक्ष संजय सिंह ने उनका स्वागत किया है। यहां से वह उत्सव उपवन गई। शाम में पार्टी के प्रमुख नेताओं के साथ बैठक की। झामुमो जिला अध्यक्ष के बताया है कि Kalpana Soren साढ़े बारह बजे से एक बजे के बीच नामांकन दाखिल करेंगी। उनके नामांकन के दौरान मुख्यमंत्री चंपई सोरेन, मंत्री बसंत सोरेन सहित इंडिया गठबंधन के कई नेता मौजूद रहेंगे।
Jharkhand मौसम, रांची में छा सकते हैं बादल। Jharkhand के कई जिलों में गर्मी से फिलहाल बड़ी राहत नहीं मिलने वाली है। रविवार को भी 11 जिले सीवियर हीट वेव की चपेट में रहे हैं। वहीं गुमला, सिमडेगा, धनबाद, बोकारो और पश्चिमी सिंहभूम में गर्जन के साथ हल्की बूंदाबांदी हुई है। रांची में बादल छाए रहने से सूरज की तपिश में कमी आई है। साथ ही आसपास के क्षेत्र में मौसम में बदलाव के असर से रांची के अधिकतम तापमान में शनिवार की अपेक्षा 0.7 डिग्री सेल्सियस की कमी आई है। वहीं शाम में हवा के साथ नमी रहने के कारण मौसम सुहाना हो गया। रांची में रविवार को अधिकतम तापमान अड़तीस पॉइंट सात डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया। इधर बांग्लादेश इलाके में एक साइक्लोनिक सर्कुलेशन तैयार हुआ है, जो Jharkhand सहित छत्तीसगढ़ की ओर मध्य गति से बढ़ रहा है। इससे 29 अप्रैल को रांची सहित गढ़वा, पलामू, लातेहार, लोहरदगा, गुमला, सिमडेगा में हल्के बादल छाए रहने व कहीं-कहीं हल्की बूंदाबांदी होने की संभावना है। पीएम मोदी तीन को चाईबासा और चार को पलामू में। Jharkhand में चुनावी समर में जल्द ही दिग्गज भी मोर्चा संभालेंगे। एनडीए और इंडिया गठबंधन के आला नेताओं का चुनावी दौर शुरू हो रहा है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी चाईबासा से एनडीए के पक्ष में चुनावी शंखनाद करेंगे। एनडीए प्रत्याशियों के पक्ष में प्रधानमंत्री तीन मई को दोपहर तीन बजे चाईबासा में चुनावी सभा को संबोधित करेंगे। साथ ही सिंहभूम सीट की एनडीए प्रत्याशी गीता कोड़ा के पक्ष में मतदान करने की अपील करेंगे। बता दें, हाल ही में गीता कोड़ा कांग्रेस छोड़कर भाजपा में शामिल हुई थी। भाजपा ने इन्हें सिंहभूम सीट से प्रत्याशी बनाया है। वहीं चार मई को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी Jharkhand में दो चुनावी सभाओं को संबोधित करेंगे। पहली जनसभा पलामू में सुबह साढ़े नौ बजे से होगी। यहां से भाजपा ने सांसद बीडी राम को फिर से प्रत्याशी बनाया है। वहीं दूसरी जनसभा लोहरदगा के सिसई में दोपहर साढ़े बारह बजे से होगी। लोहरदगा सीट से भाजपा ने राज्यसभा सांसद समीर उरांव को प्रत्याशी बनाया है। Jharkhand में 15 नवंबर तक बनना है एक लाख कूप। राज्य में 15 नवंबर तक एक लाख सिंचाई कूपों का निर्माण कराना है। इस लक्ष्य की तुलना में अब तक मात्र 55 कूपों का ही निर्माण हो सका है। यह आंकड़ा 31 मार्च तक का है। इसके बाद कुछ ही कूपों के बनने की सूचना है। इसी तरह अब साढ़े छः महीने में शेष कूपों का निर्माण कराना होगा। इसमें भी दो से अढ़ाई माह तक बरसात के कारण कूपों का निर्माण नहीं हो सकेगा। इस तरह जिलों के पास मात्र चार माह ही काम के लिए समय बचेगा। इस अवधि में सारे कूपों का निर्माण कर लेना होगा। बता दें, कूपों की इस प्रगति की समीक्षा के बाद ग्रामीण विकास विभाग ने जिलों को तेजी से काम करने का निर्देश दिया है। धीमी प्रगति को लेकर नाराजगी व्यक्त की गई। साथ ही कहा गया है कि हर हाल में लक्ष्य की प्राप्ति की जाए। जानकारी के मुताबिक बिरसा सिंचाई कूप संवर्धन मिशन योजना के तहत एक लाख कूपों का निर्माण कराना है। इनमें से अभी नब्बे हजार सात सौ छः कूपों का काम चल रहा है। वहीं करीब नौ हजार कूपों पर काम भी शुरू नहीं हुआ है।
बर्ड फ्लू मामला, चूजों के सैंपल की होगी genome sequencing. Bird flu outbreak की जांच एवं एहतियाती उपायों को लेकर बीते तीन दिनों से रांची में कैंप कर रही केंद्रीय टीम ने चूजों के जिसे सैंपल में बर्ड फ्लू की पुष्टि हुई है, उसकी जीनोम सीक्वेंसिंग कराने की हिदायत दे दी है। टीम में शामिल national centre for disease control, New Delhi के deputy director doctor Bibhas Nandi ने इस बाबत रांची के उपायुक्त को एक आदेश जारी करने का अनुरोध किया है ताकि सैंपल की जीनोम सीक्वेंसिंग कराई जा सके। बता दें कि रांची के होटवार स्थित क्षेत्रीय कुक्कुट प्रक्षेत्र में बर्ड फ्लू की पुष्टि होने के बाद भारत सरकार की ओर से तीन सदस्यीय विशेषज्ञों के एक दल को रांची भेजा गया है। रांची, गिरिडीह, धनबाद, जमशेदपुर में आज से नामांकन। Jharkhand में सोमवार से चुनावी शोर शहरों में भी पहुंचना शुरू हो जाएगा। यहां से तीसरे चरण की चार सीटों रांची, गिरिडीह, धनबाद तथा जमशेदपुर में लोकसभा चुनाव को लेकर सोमवार से नामांकन होगा। बता दें सभी दलों ने पहले ही यहां अपने अपने उम्मीदवारों की घोषणा कर दी है। भारत निर्वाचन आयोग ने इस चार सीटों पर नामांकन की अंतिम तिथि छह मई निर्धारित की है। वहीं सात मई को नामांकन पत्रों की जांच होगी और नौ मई तक नामांकन वापस लिया जा सकेगा। बता दें यहां पर 25 मई को मतदान होगा। इन चारों सीटों में सभी सामान्य सीटें हैं। इन सीटों पर तीन वर्तमान सांसदों तथा इतने ही विधायकों की प्रतिष्ठा दांव पर होगी। राम भक्तों पर झूठा केस दर्ज होगा आंदोलन। रामनवमी की अष्टमी की रोज महोदी में हुई घटना को लेकर सिवाडीह गांव बगीचा में रविवार को धर्म सभा का आयोजन किया गया, जिसमें प्रखंड के कई गांवों से भारी संख्या में लोगों ने भाग लिया है। इसमें राम भक्तों पर लाठीचार्ज, आंसू गैस छोड़ने एवं प्रशासन द्वारा मुकदमे करने पर नाराजगी जाहिर की गई। बैठक दोपहर बारह बजे से लेकर शाम पाँच बजे तक हुई है। इसमें उपस्थित लोगों ने अपने अपने विचार व्यक्त किए हैं। मुख्य रूप से प्रशासन द्वारा अलग अलग मुकदमे दर्ज कर छप्पन लोगों को नामजद अभियुक्त बनाकर एवं एक हजार अज्ञात लोगों को पर मुकदमा करने की निंदा करते हुए तीव्र विरोध किया गया। इसके अलावा बैठक में कई महत्वपूर्ण और कठोर निर्णय भी लिए गए। धर्म सभा में लोगों ने एक स्वर में कहा है कि 16 अप्रैल को रामलला की शोभा यात्रा महोदरी से सोनपुर मेला शांतिपूर्ण पहुंची। पुनः सोनपुर मेला से वापसी में जुलूस को प्रशासन द्वारा बेवजह रोका गया। अपनी करनी का फल भोग रहे हेमंत सोरेन, बाबूलाल मरांडी। भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी ने लोहरदगा के भंडारा में भाजपा प्रत्याशी समीर उरांव के पक्ष में सभा को संबोधित किया और कहा है कि देश के पीएम नरेंद्र मोदी आम जनता की जरूरत को समझते हैं, उसकी चिंता करते हैं, जबकि इंडी गठबंधन के लोग अपने परिवार की चिंता करते हैं। Jharkhand में जेएमएम, कांग्रेस और राजद की सरकार बनने के बाद पिछले चार वर्षों से लूट की कहानी आप चारों तरफ से सुन रहे होंगे। कोयला, बालू, पत्थर, लोहा सब लूट गया।
यहाँ तक कि सरकारी और सेना की जमीन को भी इन लोगों ने नहीं छोड़ा। फर्जी कागज बनाकर इसकी भी लूट की। यही कारण है कि आज हेमंत सोरेन जेल में हैं। ये लोग परिवार और पैसे के लिए राजनीति करते हैं। बाबूलाल ने कहा है कि हेमंत सोरेन को किसी ने फंसाया नहीं, वह खुद फंसे हैं। आज देश में कोई भी ऐसा मुख्यमंत्री नहीं है जो अपने नाम से खदान का लीज लेता हो। पीएम मोदी के Jharkhand दौरे को लेकर सियासी पारा चढ़ा। सत्तारूढ़ Jharkhand मुक्ति मोर्चा ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का स्वागत करते हुए उनसे यह मांग भी की है कि जब वह Jharkhand आए तब यह जरूर स्पष्ट कर दे कि जनगणना में अलग आदिवासी सरना धर्म कोड पर उनकी राय क्या है। झामुमो के केंद्रीय महासचिव सुप्रियो भट्टाचार्य ने पार्टी कार्यालय में रविवार को आयोजित पत्रकार वार्ता के दौरान कहा है कि Jharkhand के आदिवासी मूलवासी ग्रामीण को अपने सवालों का पीएम मोदी से जवाब चाहिए। सुप्रियो भट्टाचार्य ने हेलीकॉप्टर पार्किंग पर भी अपनी बातें रखी है। जेल में बंद पूर्व सीएम और झामुमो के कार्यकारी अध्यक्ष हेमंत सोरेन का नाम स्टार प्रचारक की सूची में रखने से जुड़े सवाल पर सुप्रियो ने स्पष्ट किया है कि पार्टी ने स्टार प्रचारकों की सूची 1 अप्रैल को चुनाव आयोग को भेजी थी। वर्तमान में हेमंत सोरेन के बेल को लेकर कानूनी प्रक्रिया चल रही है। उन्हें बेल की उम्मीद के साथ स्टार प्रचारक में रखा गया है। रांची के 1200 दागियों से भरवाया बॉन्ड, 2300 को नोटिस। लोकसभा चुनाव को शांतिपूर्ण तरीके से संपन्न कराने के लिए रांची पुलिस पूरी तरह अलर्ट हो चुकी है। उसने रांची जिले के वैसे 1200 लोगों को चिन्हित किया है जो प्रत्यक्ष या फिर अप्रत्यक्ष रूप से किसी भी तरह के विवाद में शामिल रहे हैं। इन सभी लोगों को पुलिस ने नोटिस भेजकर पहले संबंधित थानों में बुलाया। इसके बाद चुनाव के दौरान माहौल नहीं बिगाड़ने और न ही बिगड़ने देने से संबंधित बॉन्ड भी सभी से भरवाया है। वहीं दूसरी ओर 2300 लोगों को 107 का नोटिस भी भेजा गया। एसएसपी चंदन सिन्हा ने फरवरी महीने में ही रांची जिले के सभी थानेदारों को निर्देश दिया था कि माहौल बिगाड़ने वालों को चिन्हित कर उनकी सूची गोपनीय शाखा को भेजी जाए। इस पर सभी थानेदारों ने अप्रैल महीने में सूची तैयार करके एसएसपी को सौंपी है। छात्रों के सीखने की क्षमता बढ़ाने को सीबीएसई ने शुरू किया कोर्स। सीबीएसई ने अपने विद्यार्थियों के सीखने की क्षमता में वृद्धि की पहल की है, जिसका लाभ ग्यारहवीं और बारहवीं के विद्यार्थी उठा सकते हैं। इसके तहत विद्यार्थियों के लिए एक ऑनलाइन कोर्स की शुरुआत की गई है, जिसमें ग्यारहवीं और बारहवीं के लिए 28 ऑनलाइन पाठ्यक्रमों को शामिल किया गया। कुल 11 विषय शामिल हैं, जिनमें अकाउंटेंसी, बिजनेस स्टडीज, जीव विज्ञान, रसायन विज्ञान, अर्थशास्त्र, भूगोल, गणित, भौतिकी, मनोविज्ञान, अंग्रेजी और समाजशास्त्र है। इसके लिए आवेदन की प्रक्रिया 22 अप्रैल से शुरू कर दी गई है, जो 1 सितंबर तक चलेगी। ये ऑनलाइन कोर्स 30 सितंबर तक संचालित होंगे। इस कोर्स को एनसीईआरटी द्वारा डिजाइन किया गया है। बोर्ड ने इस संबंध में सभी स्कूलों को पत्र के माध्यम से जानकारी दी है।
पूर्वी सिंहभूम में बेकाबू ट्रक पांच घरों में घुसा, पचास बकरियां मरी। पूर्वी सिंहभूम के चाकुलिया स्थित बेद गांव में बैंक ऑफ इंडिया के पास रविवार दोपहर को भीषण सड़क दुर्घटना हुई है। चाकुलिया से बंगाल जा रहा ट्रक अनियंत्रित होकर सड़क के किनारे घरों में घुस गया। इसमें पांच घर टूट गए और पचास से अधिक बकरियां मर गई हैं। इस घटना में कोई व्यक्ति हताहत नहीं हुआ है, कई लोग बाल बाल बचे हैं। घटना के बाद गुस्साए ग्रामीणों ने ट्रक चालक को पकड़ लिया, उसकी जमकर धुनाई कर दी। सूचना पाकर चाकुलिया पुलिस मौके पर पहुंची और एक घंटे बाद चालक को छुड़ाकर अस्पताल पहुंचाया गया। बता दें, मुआवजे की मांग को लेकर ग्रामीणों ने सड़क जाम कर दी। ग्रामीणों ने बताया है कि चालक नशे में था, नो एंट्री रहने के बाद भी ट्रक घुसा दिया, इस कारण इतनी बड़ी घटना घटी है। चालक केसी श्याम ने बताया है कि वह उड़ीसा के ठेकनाल का रहने वाला है। वह उड़ीसा के जाजपुर से मिट्टी लोड कर दुर्गापुर जा रहा था। गिरिडीह में गर्भवती महिलाओं से मातृत्व योजना का लाभ दिलाने के नाम पर ठगी। साइबर अपराधियों के खिलाफ चलाए जा रहे अभियान में गिरिडीह पुलिस को एक बार फिर सफलता हासिल हुई है। पुलिस ने गुप्त सूचना के आधार पर अहिल्यापुर थाना क्षेत्र के अलग अलग इलाकों में छापेमारी कर कुल चार साइबर अपराधियों को गिरफ्तार करने में सफलता पाई है। बता दें, ये गर्भवती महिलाओं को मातृत्व योजना का लाभ दिलाने व फर्जी बैंक अधिकारी बनकर चूना लगाने का काम करते थे। पिछले छह माह में 230 साइबर अपराधी गिरफ्तार हो चुके हैं। गिरिडीह के एसपी दीपक कुमार शर्मा ने रविवार को यह जानकारी दी है। धन्यवाद।